नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। SBI Clerk का नोटिफिकेशन आ गया है और बहुत सारे बच्चों को ये लग रहा है कि जो इनिशियल लेवल पे तैयारी कर रहे हैं, क्या उनके दिमाग में है कि क्या मैं दो महीने में तैयारी कर पाऊँगा क्या? क्या मेरी preparation प्रॉपर डन हो जाएगी क्या? क्योंकि एक्सपेक्टेड है कि जनवरी में आपका एग्जाम हो जाएगा, उस हिसाब से हमारे पास गिनती के 50 से 60 दिन यहाँ पे बचते हैं। तो कैसे हमारी तैयारी होगी, किस तरह से SBI Clerk को हम बेहतर कर सकते हैं, आज हम इस पर डिटेल बात करेंगे। मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और मैक्सिमम इस वीडियो को शेयर भी जरूर करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर मैं एक इंपॉर्टेंट चीज़ कहूँ तो देखिए, SBI की तैयारी दो महीने में पॉसिबल तो है, लेकिन हाँ आपको फोकस तैयारी करनी पड़ेगी, सिंथेटिक तैयारी करनी पड़ेगी, ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो आपको इन दो महीने के पीरियड में पढ़ना है। उन सारी चीज़ों पे हम लोग डिटेल बात करेंगे, ताकि आपकी अप्रोच अगर फोकस्ड होगी तो आपका सिलेक्शन भी होने का चांसेस जो है वो मैक्सिमाइज हो जाएगा। सबसे पहली चीज़ अगर मैं यहाँ पे आपसे कहूँ तो सबसे पहले आपको सिलेबस के बारे में जानना पड़ेगा कि सिलेबस में क्या है। आपको ये देखना पड़ेगा कि मैथ्स में क्या-क्या टॉपिक्स आ रहे हैं, इंग्लिश में क्या-क्या टॉपिक्स आ रहे हैं, रीजनिंग में क्या-क्या टॉपिक्स आ रहे हैं और मेंस में जो जीए है उसका टॉपिक क्या है। अपार्ट फ्रॉम दिस आपको एग्जाम पैटर्न से फैमिलियर होना पड़ेगा कि अगर मैं प्रीलिम्स की बात करूं तो मैं यहाँ पे जानता हूं कि टोटल जो है वो 100 क्वेश्चंस होते हैं, 35-35 आपका मैथ्स और रीजनिंग और इंग्लिश में आपके 30 क्वेश्चन होते हैं। पर जो सब्जेक्ट होते हैं इसके 20-20 मिनट का आपको टाइमर यहाँ पे दिया जाता है। तो आपको सिलेबस को यहाँ पे डीप समझना पड़ेगा, किस तरह का पैटर्न पूछा जा रहा है, राइट, ठीक है। जब आप इसको गो थ्रू कर लेंगे तो आपके लिए चीज़ें थोड़ी आसान हो जाएंगी कि अच्छा दिशा मुझे मिल गई है, कैसे काम करना है उस पर मैं एक बार डिटेल देख लेता हूँ। नेक्स्ट पे आते हैं। अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको स्टडी का शेड्यूल प्रॉपर यहाँ पे बनाना पड़ेगा, राइट, ठीक है। देखिए दो महीने का टाइम अगर मैं कहूँ, लेट सपोज 50 दिन का टाइम अगर मैं कहूँ तो ये बहुत कम भी मैं कह सकता हूँ, ठीक है। और ये भी मैं कहूँगा कि ऐसा भी नहीं कि इम्पॉसिबल हो, आपको बस फोकस्ड वे में अपने स्टडी प्लान को स्ट्रिक्टली फॉलो करना है और उस पर स्टिक रहना है। ये बहुत ज़रूरी है कि आपको स्टडी प्लान भी फॉलो करना है और उसको फोकस्ड आपको डिसिप्लिन रहना है, राइट, ठीक है। मतलब ये नहीं कि लेट सपोज आपने 4 घंटे जो है वो प्लानिंग करी है और आप 4 घंटे डेली दे ही नहीं पा रहे हैं। आपको जब ये पता है कि हमारे पास समय कम है, जैसे वो इन्फ्लेशन का एक रूल है कि जब कोई चीज़ बहुत कम होती है तो उसका भाव बढ़ जाता है और कोई चीज़ बहुत ज़्यादा होती है तो उसका भाव कम हो जाता है। तो कोई चीज़ जब बहुत कम है तो हमें उसमें वैल्यू ज़्यादा देनी पड़ेगी, राइट, ठीक है। अगर मैं कहूँ आपसे कि 40 से 50 दिन आपके पास है तो आपने जो भी रूटीन बनाया है उसको आपको स्ट्रिक्टली फॉलो करना पड़ेगा, ये बहुत ज़रूरी है। तो स्टडी का टाइम टेबल भी आपको प्रॉपर सेट करना पड़ेगा अगले 40 से 50 दिन, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। इसके अलावा स्टडी मटेरियल, देखिए स्टडी मटेरियल के लिए आपको बहुत ज़रूरी है कि क्या-क्या पैटर्न पहले एग्जाम में पूछे गए हैं, मतलब प्रीवियस ईयर पैटर्न क्या-क्या पूछा गया है, राइट, ठीक है। अपार्ट फ्रॉम दिस बुक्स आपको कौन-कौन सी नीड होगी पढ़ने के लिए, कौन-कौन सी बुक आपको यहाँ पे आवश्यक होंगी।
ऑनलाइन रिसोर्सेज में मैं आपसे ज़रूर कहूँगा कि आप Banking Wallah को प्रॉपर फॉलो करिए। Banking Wallah यूट्यूब चैनल या फिर इनके जो पेड क्लासेस होती हैं, आप इनका सब्सक्रिप्शन यहाँ पे प्रॉपर ले सकते हैं, राइट, ठीक है। यहाँ पे वो चीज़ें SBI Clerk का हमने कंप्लीट बैच लॉन्च किया हुआ है, राइट, एक नहीं दो दो बैच लॉन्च किए हुए हैं। तो आपको जो रिसोर्स मिल सकता है आप उसको यूटिलाइज करें और अपनी पढ़ाई को प्रॉपर यहाँ पे स्टार्ट करें, ठीक है। Apart from this, quality study material बहुत ज़रूरी होती है, इसलिए बच्चे हमेशा Banking Wallah पे इस चीज़ के लिए ज़रूर जो है वो बिलीव करते हैं, क्योंकि यहाँ पे के जो बैचेस होते हैं उसमें कंटेंट ऑलवेज एग्जाम ओरिएंटेड ही होता है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान देना बहुत आवश्यक है। नेक्स्ट पे आते हैं। अगला सेक्शन कॉन्सेप्ट। देखिए फाउंडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब लेट सपोज आप बिगनर लेवल पे भी तैयारी कर रहे हैं और आपको पता है कि मैथ्स में सिंप्लीफिकेशन, नंबर सीरीज, अप्रॉक्सीमेशन आता है, रीजनिंग में पजल ज़्यादा आती हैं, सिलॉक के कॉन्सेप्ट पूछे जाते हैं, इंग्लिश में एरर डिटेक्शन या आरसी काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है। तो आपको ये समझना पड़ेगा कि इनकी ट्रिक्स क्या है, राइट, ठीक है, क्योंकि 20 मिनट का आपको समय मिलता है, 20 मिनट में आपको 35 क्वेश्चन करने होते हैं मैथ और रीजनिंग में और 30 क्वेश्चन करने होते हैं आपको इंग्लिश में। तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको ट्रिक पता हो, जितना बेहतर आप ट्रिक समझ पाएंगे उतने अच्छे से आप क्वेश्चंस को प्रॉपर यहाँ पे सॉल्व कर पाएंगे, राइट, ठीक है। तो आपको कॉन्सेप्ट भी अच्छे से आइडिया होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट पे आइए। प्रैक्टिस आपको रेगुलर करना है, इसमें कोई दो राय नहीं है, क्योंकि 50 दिन का समय है। मैंने वही से कहा आपसे, जो चीज़ थोड़ा कम होती है उसकी डिमांड ज़्यादा हो जाती है, तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे, राइट, ठीक है। लेट सपोज आपने मैथ्स का एक कोई टॉपिक पढ़ लिया, अब इस पर आप रिवीजन कितना बेहतर कर रहे हैं, कितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, वो डिपेंड करेगा कि आपके सिलेक्शन के चांसेस कितने हो जाते हैं। तो जो भी जो जो भी टॉपिक आप पढ़ते जाएं, चूंकि आपने स्ट्रिक्ट, मैं मान लेता हूं कि आपने एक रूटीन फॉलो कर लिया, अब रूटीन फॉलो करने के बाद आपको उसे रेगुलर बेस पे रिवाइज का भी एक टाइम शेड्यूल बनाना पड़ेगा कि हाँ भाई आपने मैथ्स कर लिया है, मैथ्स में आपने दो टॉपिक कर लिए, तो ये जो दो टॉपिक आपने कर लिए हैं इसको रिवाइज के लिए भी आपको समय देना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जो चीज़ आप जितना ज़्यादा रिवाइज करते जाएंगे लेवल आपका उस चीज़ में उतना बेहतर हो जाएगा। तो आपको प्रैक्टिस भी लगातार करते जानी है, राइट, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं। मॉक टेस्ट का रोल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं कह सकता हूँ सेकंड टीचर आपका मॉक टेस्ट है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं कहूँ कि मैंने आपको रीजनिंग पढ़ा दी, ठीक है, आ, सर ने आपको मैथ्स पढ़ा दी, सर ने आपको इंग्लिश पढ़ा दी, तो हमने सब्जेक्टिव आपको पढ़ा दिया। एग्जाम में आपका ये मॉक ही पूछा जाता है, मतलब मॉक टेस्ट का जो फॉर्मेट आपको यहाँ मिलता है वही सेम एग्जाम में भी आपको मिलता है। तो जितना ज़्यादा आप मॉक टेस्ट देते जाएंगे उतना आप स्पीड से फैमिलियर होते जाएंगे, कंसिस्टेंसी से फैमिलियर होते जाएंगे, रेगुलरिटी से फैमिलियर होते जाएंगे। और मॉक से क्या होता है कि आपको अपनी मिस्टेक पता चलती है कि भाई एक घंटे का पेपर दिया मैंने, कौन कौन सी चीज़ें मुझसे नहीं बनी, कहाँ कहाँ मुझसे प्रॉब्लम हुई, ये आपको समझ में आएगा। तो मॉक टेस्ट दीजिए, एनालाइज करते जाइए, गलतियों को देखते जाइए। जितना ज़्यादा आप गलतियों को देखते जाएंगे वो उतना ज़्यादा आप सीखेंगे, और जितना ज़्यादा आपकी मिस्टेक्स आपको दिखती जाएंगी उतनी आपकी इंप्रूवमेंट होगी, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो ये चीज़ें आपके सिलेक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं, अगला पैटर्न देखते हैं।
टाइम मैनेजमेंट एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। मतलब अगर मैं ऑनलाइन कहूँ, अगर आप मॉक दे रहे हैं तो 20 मिनट के अंदर अंदर अगर आपको 35 क्वेश्चन करना है तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपका टाइम मैनेजमेंट थोड़ा सा बेहतर हो। टाइम मैनेजमेंट बेहतर होने का मतलब ये है कि जैसे अगर मैं क्लरिकल लेवल के एग्जाम की बात करूँ तो इसके कट ऑफ जनरली कितने जाते हैं, 80 प्लस जाते हैं, 85 प्लस चले जाते हैं। तो आपको यहाँ पे ये देखना है कि मैं किस तरह से 20 मिनट में 35 क्वेश्चन कर पाऊँ। इसके दो तरीके हैं। एक तो ये कि आप जो ऑफलाइन पढ़ रहे हैं, मतलब जो घर पे आपने रूटीन बनाया हुआ है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करिए, है ना, रिवाइज रेगुलर करिए। और जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हैं तो मॉक टेस्ट में जितनी आपको आपकी मिस्टेक दिखती जाती हैं उन मिस्टेक्स पे आप काम करिए। मिस्टेक्स पे आप जितना ज़्यादा काम करते जाएंगे आपका लेवल उतना ग्रो होता जाएगा। तो ये दोनों चीज़ें एक दूसरे की संपूरक हैं। इतना इसको जितना ज़्यादा आप पढ़ते जाएंगे लेवल आपका उतना बेहतर होता जाएगा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा टाइम मैनेजमेंट भी आपका, चाहे जो आप घर पे पढ़ाई कर रहे हैं उस पर टाइम मैनेजमेंट आपका फोकस्ड हो, और जो आप ऑनलाइन मॉक टेस्ट दे रहे हैं उसमें भी आपका टाइम मैनेजमेंट प्रॉपर सॉलिड होना चाहिए, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। ठीक, नेक्स्ट पे आते हैं। अगला यहाँ पे रिवीजन। देखिए रिवीजन का प्रैक्टिस का मतलब ये है कि आपको रिवाइज करना है, राइट। लेट सपोज आपने सिंप्लीफिकेशन किया, सिंप्लीफिकेशन को आपने 10 क्वेश्चन से आपने कॉन्सेप्ट सीख लिया, ट्रिक सीख लिया, फिर 20 क्वेश्चन की प्रैक्टिस कर ली। अब आप इसको रिवाइज कितना कर रहे हैं, क्या आपने अगले दिन वापस से उस ट्रिक के 5 क्वेश्चन किए क्या? क्योंकि जितना ज़्यादा आप कॉन्सेप्ट को रिवाइज करते जाएंगे कॉन्सेप्ट आपको उतना क्लियर होता जाएगा। तो रिवीजन मस्ट इंपॉर्टेंट है। और रिवीजन स्पेशली प्रीलिम्स लेवल पे जब आप पहला पेपर देंगे मैथ, रीजनिंग और इंग्लिश का, तो वहां पे इन तीनों सब्जेक्ट का प्रॉपर रिवीजन जो है वो बहुत आवश्यक है। रिवीजन से आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, रिवीजन से आपका लेवल जो है वो इंप्रूव होना स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट होंगी। नेक्स्ट पे आते हैं। इंग्लिश लैंग्वेज अपने आप में इंपॉर्टेंट है। बहुत सारे बच्चों को इंग्लिश में प्रॉब्लम होती है, ये हमने देखा है जनरली। तो इंग्लिश को, इंग्लिश की प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए दो से तीन चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हैं। एक तो न्यूज़पेपर आर्टिकल जो है वो आपके लेवल को इंप्रूव करेगा। अपार्ट फ्रॉम दिस आप एडिटोरियल का सेशन कर सकते हैं। यहाँ पे Banking Wallah यूट्यूब चैनल पे आप सुबह आठ बजे अनुभव गोस्वामी सर का सेशन कर सकते हैं, जहाँ पे वो आरसी का डिटेल जो है वो बताते हैं और रीडिंग कॉम्प्रिहेंसिव कैसे हमें बेहतर करना होता है, इंग्लिश लैंग्वेज को कैसे कैसे सीखना होता है, नई नए जो शब्द हैं उनको कैसे पकड़ना होता है, उनको कैसे मेमोराइज करना होता है, वो सब सर यहाँ पे सिखाए होते हैं। तो इंग्लिश को आपको सीखना थोड़ा सा आवश्यक और एक्स्ट्रा लेवल पे हो जाता है। ठीक, नेक्स्ट पे आइए। स्टे अपडेटेड। देखिए आपको करंट अफेयर की भी न्यूज़ से स्टे अपडेटेड होना पड़ेगा, क्योंकि आपको मेंस में जो है वो करंट अफेयर भी मिलेगा, जीए भी आपको मिलेगा। तो आपको डेली जो है वो करंट अफेयर पे भी आपका पैटर्न थोड़ा सा क्लियर होना चाहिए, स्पेशली जो भी बैंकिंग की करंट न्यूज़ है, इकोनॉमिक की करंट देश की न्यूज़ है, राइट, ठीक है, जो कि जो भी रेगुलेटरी बॉडीज़ की नई न्यूज़ आ रही हैं कि आरबीआई में नया क्या हुआ, सेबी में क्या हुआ, नाबार्ड में क्या हुआ, राइट, ठीक है, देश की नई योजना क्या हुई, तो आपको इससे भी अपडेटेड होना पड़ेगा, क्योंकि करंट अफेयर भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो आपको शुरू से ही इनिशियल लेवल पे अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो आप करंट अफेयर की क्लास भी सुबह छः बजे छः पैंतालीस पे सुष्मिता मैम की क्लास होती है करंट अफेयर की, तो आप वो क्लास भी कर सकते हैं ताकि आपका जीए भी एक लेवल पे स्ट्रांग होता जाए। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं।
देखिए ये चीज़ मैं हमेशा कहूँगा कि जब आप तैयारी कर रहे हैं, जब आप कोई ऐसी चीज़ कर रहे हैं जिसके बारे में आपको ज़्यादा ज्ञान नहीं है, तो आप हमेशा हेल्प लीजिए, फिर चाहे वो आपके टीचर्स हों, मेंटोर्स हों, राइट, ठीक है, आप हेल्प लीजिए। आप मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हैं। आप मेरे Telegram पे जाएंगे, Telegram पे आप सर्च करेंगे अर्पित सर रीजनिंग PW। क्या करेंगे आप, सिंपल जाके सर्च करेंगे Arpit sir reasoning, just wait, तो आप यहाँ पे सर्च करिएगा अर्पित सर रीजनिंग PW, ये आप सर्च करिएगा, ये मेरा Telegram चैनल मिल जाएगा, राइट, ठीक है, और Telegram ग्रुप मिल जाएगा। इसमें आप प्रॉपर ज्वाइन हो जाइएगा। आपके जितने भी डाउट्स होंगे वो सारे डाउट्स आपके यहाँ पे क्लियर होंगे, चाहे वो सब्जेक्टिव होगा, आपका कोई क्वेरी के रिगार्डिंग कि सर मुझे तैयारी ऐसे करनी है, वो सब भी आप यहाँ पूछ सकते हैं। आपके डाउट्स प्रॉपर क्लियर सॉरी क्लियर किए जाएंगे। तो आपके अंदर ही वो क्यूरोसिटी होनी चाहिए कि सर मुझे ये चीज़ जाननी है, मुझे कैसे करना है, वो चीज़ मुझे बताइए, तो वो चीज़ आपको यहाँ पे ज़रूर से ज़रूर मिल जाएगी। नेक्स्ट पे आते हैं, स्टे हेल्दी। देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको अपने जो है वो मेंटल स्टेट और बॉडी का भी ध्यान रखना बहुत आवश्यक है। अगर आप फिट नहीं रहेंगे तो आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं। तो तैयारी करिए, स्ट्रिक्ट जो है वो रूटीन बनाइए, डिसिप्लिन रहिए, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हेल्दी रहिए, राइट, ठीक है। तो आप इसके लिए रेगुलर एक्सरसाइज कर सकते हैं, राइट, ठीक है। योगा आप करिए, अगर कुछ नहीं कर सकते आप तो आप घर में बैठ के योगा करिए। योगा आपको बहुत इंप्रूव करेगा, है ना, मेंटल बैलेंस में, फिजिकल बैलेंस करने में, राइट, ठीक है। तो आप योगा कर सकते हैं ताकि आप फिट रहें। फिट रहेंगे, वही कहते हैं मन चंगा तो कठौती में गंगा, है ना। तो अगर मन आपका चंगा है तो आप आराम से अपनी तैयारी को बेहतर कर सकते हैं, ठीक। इसके अलावा आपको लगता है कि आपकी प्रिपरेशन में कई ऐसी चीज़ें हैं जहां पे हर्डल्स बन सकती हैं, तो आप Banking Wallah के पेड बैचेस को ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। इसमें आपको हर एक चीज़ें स्ट्रक्चर वे में मिलती हैं, चाहे वो क्लास हो, कंटेंट हो, मॉक टेस्ट आपको मिलता है, सिस्टमेटिक आपको क्लासेस का शेड्यूल यहाँ पे दिया जाता है, अपडेटेड पैटर्न में आपको क्लासेस मिलती हैं, सब कुछ आपको Banking Wallah यूट्यूब चैनल पर आपको मिल रहा है। तो आप Banking Wallah आ, हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं, हमारे पेड बैच के सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं ताकि आप अपनी तैयारी को और बेहतर लेवल पे जो है वो कर पाएँ, ठीक है, ओके। चलिए, तो I hope चीज़ें आपको बहुत अच्छे समझ में आ गई होंगी। मैं फिर कहूँगा कंसिस्टेंसी और डेडिकेशन ये बहुत ज़रूरी है आपकी जर्नी में। आप, आप अपनी जर्नी में जितना कंसिस्टेंट रहेंगे बेनिफिट आपको उतना हो, उतना ज़्यादा होगा। कंसिस्टेंसी से आपके अंदर कॉन्फिडेंस आता है और आपको कॉन्फिडेंस जो है आपकी तैयारी को बूस्ट करने में बहुत मदद करता है। I hope आपको डाउट्स जो हैं, जो भी आपके डाउट्स होंगे बहुत अच्छे से क्लियर हुए होंगे। कोई भी आपकी क्वेरी होती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर मुझे बताइएगा। टिल then, जय हिंद, जय Bharat। Thank you so much.